Good morning everyone, welcome to Civil Services Study. 165 test complete हो गए हैं। यह है प्रैक्टिस सेट नंबर 166 UPPCS के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट में हम फोकस करने वाले हैं जनरल साइंस के प्रश्नों पर। दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा, अपना भी सोचना कि आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। सोलह फरवरी है दो हज़ार इक्कीस जब यह टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है नाइट्रोजन लेना, ऑक्सीजन छोड़ना, कार्बन डाइऑक्साइड व ऑक्सीजन छोड़ना, ऑक्सीजन लेना व कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ना, ऑक्सीजन लेना, नाइट्रोजन छोड़ना। आसान सा है प्रश्न, पता ही होगा आपको। सी ओ टू ग्रहण करते हैं ये, ठीक है, दोनों तो छोड़ते नहीं, ये गलत हो जाएगा। नाइट्रोजन ये गलत हो जाएगा। तो ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड दोनों नहीं छोड़ते। ऑक्सीजन लेना, ऑक्सी हाँ ये सही है, ऑक्सीजन लेना और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ना, ठीक है, ऑक्सीजन लेना नाइट्रोजन छोड़ना। डी गलत है, सी हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए प्रकाश संश्लेषण जिसको बोलते हैं इंग्लिश में फोटोसिंथेसिस, वह प्रक्रिया है या वह क्रिया है जिसमें पौधे के हरे भाग सूर्य से प्रकाश की ऊर्जा को ग्रहण करके वायु से ली गई कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू तथा मृदा से शोषित जल द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन गैस को बाहर छोड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधों में पौधों द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? कौन से जो प्रकाश है उसका पौधे तीव्र गति से अवशोषण करते हैं, मतलब ग्रहण करते हैं? नीले और लाल रंग को, ऑप्शन नंबर बी। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सूर्य के विद्युत चुम्बकीय स्पेक्ट्रम में उपस्थित नीले और लाल रंग का अवशोषण तीव्र गति से होता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। पृथ्वी पर कुल प्रकाश संश्लेषण का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग जलीय पौधों व शैवालों द्वारा ग्रहण होता है। इसमें से लगभग पिचासी प्रतिशत भाग समुद्र में तथा शेष पाँच प्रतिशत भाग नदी, तालाब आदि में होता है। क्या ये बात करेक्ट है? बिल्कुल, ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हैं। सी है इसका आंसर। तो उपरोक्त दोनों के दोनों सत्य हैं। पृथ्वी पर कुल प्रकाश संश्लेषण का लगभग नब्बे प्रतिशत भाग जलीय पौधों के द्वारा होता है। इसमें लगभग पिचासी प्रतिशत भाग समुद्र में मुख्यतः शैवालों के द्वारा तथा शेष बचा हुआ पाँच प्रतिशत भाग नदी, तालाबों आदि में होता है। प्रकाश संश्लेषण होता है किसमें होता है? न्यूक्लियस में, माइटोकॉन्ड्रिया में, क्लोरोप्लास्ट या फिर पैराक्सीसोम्स में। अब बताइए इन तीनों में से किसमें? चलिए न्यूक्लियस भी काट दिया, अब बताइए किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं, क्लोरोप्लास्ट में।
तो क्लोरोप्लास्ट नामक हरे रंग के लवक में जो है जैव रासायनिक क्रिया प्रकाश संश्लेषण संपन्न होती है। प्रकाश संश्लेषण द्वारा सबसे अधिक क्रियाशील प्रकाश निम्नलिखित में से कौन सा है? अभी ऊपर देखा होगा आपने, तीव्र गति से अवशोषण करते हैं नीले और लाल रंग का, और सबसे ज़्यादा क्रियाशील उन दोनों में से ही होगा फिर तो कोई लाल प्रकाश। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सर्वाधिक प्रयोग जो है लाल प्रकाश का होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन अधिकतम कुशलतापूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? कौन करेगा इसमें? सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कौन चेंज कर सकता है? क्लोरेला। तो क्लोरेला अधिक से अधिक कुशलतापूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्लोरेला हो गया क्लोरोफाइटा से संबंधित एक, एक कोशिकीय हरित शैवाल की प्रजाति है क्लोरेला। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधों की जड़ों का कार्य नहीं है? पौधे की जड़ें प्रकाश संश्लेषण करती हैं क्या? जल का अवशोषण करती हैं, पोषक तत्वों का अवशोषण करना, पौधों को सहारा प्रदान करना। पौधों को सहारा प्रदान करना जड़ का काम है तने का? देखिए जड़ ही पक्की नहीं होगी तो तना क्या करेगा? बिल्कुल जड़ करती है, पोषक तत्वों का अवशोषण करती है, जल का अवशोषण तो करेगी करेगी। प्रकाश संश्लेषण पत्तियों का काम है, जड़ों का नहीं। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो है पत्ती में होती है, यानी लीफ में होती है प्लांट की। प्रकाश संश्लेषण की दर पत्तियों में उपस्थित स्टोमेटा की संख्या तथा उनके खुलने और बंद होने के समय पर निर्भर करती है। इसके अलावा पत्ती की कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट की व्यवस्था भी प्रकाश संश्लेषण की दर को प्रभावित करती है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है। विटामिन जो होते हैं वो जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं। विटामिन शरीर में उपापचयी अभिक्रियाओं में उत्प्रेरकों की क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं क्या? बिल्कुल करते हैं, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर। तो विटामिन जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि शरीर में उपापचयी क्रियाओं में उत्प्रेरकों की क्रियाओं का नियंत्रण करते हैं। जंतुओं को अधिकांशतः विटामिन भोजन से ही प्राप्त होते हैं क्योंकि इनका संश्लेषण पौधे करते हैं। जो सेब होता है ना, सेब का फल, वो हृदय रोगियों के लिए एक विशेष महत्व रखता है। क्यों? क्योंकि वो बड़ा स्रोत है इनमें से किसी एक का। क्या होता है सेब में पर्याप्त मात्रा में? पोटेशियम होता है, पोटेशियम, ठीक है, केवल पोटेशियम। तो सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है। इनके सेवन से कुल कोलेस्ट्रॉल घटता है और सेब में पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट जो है वो रक्त वाहिकाओं में पाए जाने वाले वसा से सुरक्षा प्रदान करता है। सेब में पर्याप्त खनिज तत्व पाए जाते हैं जिसमें पोटेशियम महत्वपूर्ण है, जो कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करता है और हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में मदद करता है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। भोनी, सॉरी, भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक होती है किसमें?
कौन सी चीज़ इसमें आप ग्रहण करोगे कि सबसे ज़्यादा आपको जो है कैलोरी मिले, एनर्जी मिले? देखिए विटामिन से तो कहीं ज़्यादा इनमें से किसी एक की होगी, सबसे ज़्यादा वसा की होती है। अगर ये दोनों भी मिल जाए ना तब भी उसके बराबर नहीं पहुंच पाएंगे। तो भोजन के वर्ग में वसा में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सबसे अधिक होती है, क्योंकि इनमें ऑक्सीजन कम होने के कारण इनका ऑक्सीकरण अधिक होता है। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन के उपापचयी जारण से चार किलो कैलोरी, और इसके विपरीत अगर देखें हम वसा की तो एक ग्राम वसा के जारण से, जारण मतलब जलने से या मिलने से उसके नौ दशमलव तीन किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, तो यानी ये दोनों मिल गए तब भी आठ ही बना रहे हैं, और जबकि वसा अकेला नाइन पॉइंट तीन। ठीक है, वसा के स्रोत जंतु तथा वनस्पति दोनों हैं, मतलब मांसाहारी भोजन में भी मिलेगा और शाकाहारी भोजन में भी। निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता है? कई बार आया होगा यह प्रश्न आपके सामने। विटामिन सी शरीर में भंडारित नहीं होता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल। बी का क्या है? बेरी बेरी। और सी का क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड। और ई का क्या है? टोकोफेरॉल। याद रखना, पूछ ले जाते हैं। तो विटामिन सी जल में विलय है, यह शीघ्र ही यह शीघ्र ही मूत्र के साथ जो है उत्सर्जित हो जाता है, तो शरीर में संचित नहीं रह सकता। क्वेश्चन नंबर बारह है, इनमें से किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? विटामिन सी इनमें से किसके अवशोषण में मदद करता है जिसका नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, आयरन के, जो शरीर में नहीं रुकता। तो कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के साथ विटामिन डी ग्रहण करने पर यह विटामिन कैल्शियम, मैग्नीशियम एवं अन्य अन्य खनिजों के अवशोषण की दर में वृद्धि करता है। इसी तरह विटामिन सी लोह अवशोषण में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट, विटामिन सी का रासायनिक नाम साइट्रिक अम्ल है और विटामिन सी घाव भरने में सहायक होता है। देखिए जो खट्टे फल होते हैं ना, जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, मौसमी हो गया, इनसे साइट्रिक अम्ल प्राप्त होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम तो एस्कॉर्बिक एसिड है, तो गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। विटामिन सी घाव भरने में सहायक है और विटामिन सी ही है जो शरीर में नहीं रुकता, यूरिन के माध्यम से बाहर निकल जाता है। तो केवल दूसरा यहाँ पर करेक्ट होगा। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है और यह घाव भरने में सहायक विटामिन है। ब्लड ब्लड क्लॉटिंग, रक्त का थक्का बनाने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? रक्त का थक्का बनाने में किस विटामिन की आवश्यकता होती है? विटामिन के की। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो देखिए रुधिर जो है वो द्रव होता है और शरीर से बाहर निकलने पर कुछ मिनटों के बाद खुद ब खुद जमने लगता है। अगर नहीं जमता तो आपको एक जेनेटिक बीमारी है जिसका नाम है हीमोफीलिया। ठीक है, इस जब जम गया तो उसको बोलते हैं थक्का या ब्लड क्लॉटिंग।
देखिए, रुधिर के शीघ्र जमने में ऊष्मा, थ्रोम्बिन, एड्रीनेलिन, कैल्शियम क्लोराइड और विटामिन के से सहायता मिलती है। इससे रिलेटेड प्रश्न एक थंबनेल पर पूछा है, उसका उत्तर क्या है? बायोटिन, क्योंकि बायोटिन तो विटामिन बी सेवन का नाम है ना। विटामिन बी सेवन जो है रुधिर का थक्का बनाने में सहायक नहीं है, क्योंकि रुधिर का थक्का बनाने में तो विटामिन के सहायक है, थ्रोम्बिन सहायक है, एड्रीनेलिन सहायक है, ऊष्मा सहायक है और कैल्शियम क्लोराइड सहायक है। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं, निम्नलिखित में से क्या आंत के जीवाणु द्वारा संश्लेषित होता है? आंत के जीवाणु किसको संश्लेषित करते हैं? इनमें से विटामिन बी बारह को। देखिए, मनुष्य की आंत के जीवाणु द्वारा विटामिन बी बारह तथा विटामिन के दोनों का संश्लेषण किया जाता है। ठीक है, विटामिन के का रासायनिक नाम आ जाए तो क्या है? फ्लोक्विनोन, और विटामिन बी बारह का साइनोकोबालामिन, विटामिन ई का टोकोफेरोल, विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल, ए का रेटिनॉल, सी का सी का एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक है, ये सब याद रखना। विटामिन बी सेवन का बायोटिन। चलिए, धन्यवाद।